Welcome to next exam. आज है 2 सितंबर 2022 और 2 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊँगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएँगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सारेक्स 2022 नामक 10वें राष्ट्रीय समुद्री खोज और बचाव अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सारेक्स 2022 अभ्यास, इसका आयोजन अभी तमिलनाडु के चेन्नई में किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, इस अभ्यास का आयोजन किसने किया है? तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने। समुद्र में होने वाली घटनाओं पर काबू पाने और रेस्क्यू अभियान चलाकर लोगों की जान बचाने के लिए इस अभ्यास का आयोजन किया। अच्छा, इस अभ्यास में 16 मित्र देशों ने और 24 विदेशी पर्यवेक्षकों ने पार्टिसिपेट किया है। तो इस अभ्यास के बारे में आपको इतना याद रखना है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ देश का पहला मॉडल वर्चुअल स्कूल लॉन्च हुआ है? तो देश का पहला मॉडल वर्चुअल स्कूल अभी दिल्ली में लॉन्च हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने देश का पहला मॉडल वर्चुअल स्कूल लॉन्च किया है। ये स्कूल उन बच्चों के लिए है जो किसी कारणवश स्कूल नहीं जा पाते हैं या फिर कहीं काम करते हैं, तो उनकी एजुकेशन प्रॉपर चलती रहे, इसके लिए ये देश का पहला मॉडल वर्चुअल स्कूल दिल्ली में लॉन्च हुआ है। इसमें सारी क्लासेस ऑनलाइन होंगी और रिकॉर्डेड क्लास होंगी, जिससे कि अगर किसी बच्चे की कोई क्लास छूट भी जाए तो वो फिर से उस क्लास को देख सकता है और पूरे देश के बच्चे इस स्कूल में एडमिशन ले सकते हैं। अब दिल्ली की बात है तो अभी एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ। अरविंद केजरीवाल ने make India number one mission शुरू किया है।
स्वर सम्राट फेस्टिवल का दसवां संस्करण अभी नई दिल्ली में शुरू हुआ है। दिल्ली सरकार ने मिशन कुशल कर्मी शुरू किया है और पर्यावरण मंत्रालय नई दिल्ली में अभी हरियाली महोत्सव आयोजित करेगा। इतना अभी दिल्ली के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में नुआखाई उत्सव मनाया गया? इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है। नुआखाई उत्सव जब नई फ़सल तैयार हो जाती है उस टाइम उड़ीसा में नुआखाई उत्सव मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। अभी उड़ीसा में ये नुआखाई उत्सव मनाया गया है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस का मनाया जाता है, ये एक अप्रैल को मनाया जाता है। अभी समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया और कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण अभी उड़ीसा में हुआ है। अच्छा, उड़ीसा की बात है तो उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। अभी यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गाँव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गाँव कौन से हैं? नोलियासाई और वेंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी उड़ीसा में है। उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, कोणार्क टेंपल है और जगन्नाथ टेंपल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्थान ने देश में मृत्यु दर, रुग्णता और सामाजिक आर्थिक बोझ की रिपोर्ट जारी की है? तो अभी आईसीएमआर ने देश में मृत्यु दर, रुग्णता और सामाजिक आर्थिक बोझ की रिपोर्ट जारी की। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देश भर में पैंतालीस हजार लोग बीमारी से मर जाते हैं, जिसमें से सिर्फ तीस परसेंट लोग ही डॉक्टर तक पहुँचते हैं उस बीमारी का इलाज कराने के लिए। अब आईसीएमआर यानी कि Indian Council of Medical Research, इसकी स्थापना कब हुई? 1911 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और आईसीएमआर के प्रेजेंट टाइम पर डायरेक्टर जनरल कौन है? बलराम भार्गव। कौन है? बलराम भार्गव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी आकाशवाणी ने समाचार सेवा प्रभाग के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो अभी वसुधा गुप्ता को आकाशवाणी ने समाचार सेवा प्रभाग के महानिदेशक के रूप में अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं वसुधा गुप्ता। अब इनको आकाशवाणी ने अपॉइंट किया है तो अभी विक्रम दोराईस्वामी यूके में भारत के नए उच्चायुक्त अपॉइंट हुए हैं। एक नाम मैंने आपको बताया था, प्रणय कुमार वर्मा, ये बांग्लादेश में भारत के नए उच्चायुक्त अपॉइंट हुए हैं। और कल ही मैंने आपको एक नाम बताया है, नागेश सिंह। नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत अपॉइंट किया गया है। अच्छा, क्रेडिट सुइस ने अभी अपने सीएफओ के रूप में दीक्षित जोशी को अपॉइंट किया। एनआईआई के निदेशक के रूप में देवाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया है। सुरक्षा बल के महानिरीक्षक के रूप में प्रवीण छाबड़ा को नियुक्त किया गया। और राजेश वर्मा, ये हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नए सचिव नियुक्त हुए हैं। ये अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट है, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में डिजिटल साक्षरता बढ़ाने के लिए एआईसीटीई ने किसके साथ साझेदारी की है? तो अभी अपने देश भारत में डिजिटल साक्षरता बढ़ाने के लिए एआईसीटीई ने एडोब के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब एआईसीटीई यानी कि All India Council for Technical Education, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? अनिल सहस्त्रबुद्धे। कौन है? अनिल सहस्त्रबुद्धे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में India economy from Nehru to Modi a brief history, ये पुस्तक किसने लिखी है? इस पुस्तक का नाम आप याद रखिए, India's economy from Nehru to Modi a brief history, इसे लिखा है पुलापे बालकृष्णन ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, एक ये बुक आप याद रखिए, lion of the skies Hardeep Singh Malik the Royal Air Force and First World War, इस पुस्तक को लिखा है स्टीफन वार्कर ने। एक ये बुक है do different the untold Dhoni, इसे जॉय भट्टाचार्य द्वारा लिखा गया और इसका विमोचन अमित सिन्हा ने किया है। तो ये अभी दो बुक आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दक्षिण भारत का सबसे लोकप्रिय त्योहार ओणम 2022 कहाँ शुरू हुआ है? तो ये केरल में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ओणम त्योहार ये खेतों में फसल की अच्छी उपज के लिए मनाया जाता है और अभी ये केरल में शुरू हुआ है। अब केरल में शुरू हुआ है तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। अभी आरिफ मोहम्मद खान ने ही केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। अभी एचडीएफसी बैंक ने केरल के कोझिकोड में केवल महिला कर्मचारियों द्वारा संचालित शाखा खोली है। केरल सरकार जीएसटी चोरी को रोकने के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च करेगी।
केरल ने आंगनबाड़ी बच्चों के लिए अंडा और दूध योजना शुरू की है। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य केरल बना और टाटा पावर ने केरल में पानी में तैरती हुई भारत की सबसे बड़ी सोलर परियोजना शुरू की है। अच्छा केरल में अनाईमुड़ी सोलर नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोलर नेशनल पार्क है, पंबड़म सोलर नेशनल पार्क है और साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। अच्छा एक घाटी और एग्ज़ाम में पूछी जाती है, फूलों की घाटी, वो कहाँ पे है? तो फूलों की घाटी है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार द्वारा ओएनजीसी में अंतरिम प्रमुख के रूप में कैसे नियुक्त किया गया है? तो अभी राजेश कुमार श्रीवास्तव को सरकार द्वारा ओएनजीसी में अंतरिम प्रमुख के रूप में अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं राजेश कुमार श्रीवास्तव और इन्हीं को सरकार द्वारा ओएनजीसी में अंतरिम प्रमुख के रूप में अपॉइंट किया गया। अब ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas corporation, इसकी स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? राकेश कुमार श्रीवास्तव। ये हैं राजेश कुमार श्रीवास्तव, ये अंतरिम प्रमुख बने हैं और ओएनजीसी के चेयरमैन हैं राकेश कुमार श्रीवास्तव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के क्रिकेटर कॉलिन डी ग्रैंडहोम ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो कॉलिन डी ग्रैंडहोम ये न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं और अभी इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं Colin de Grandhomme. Next question है, हाल ही में एनएसओ के डेटा के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 की पहली तिमाही में भारत की जीडीपी विकास दर कितनी रही है? तो अभी नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफ़िस के डेटा के अकॉर्डिंग वित्त वर्ष 2022-23 की पहली तिमाही में भारत की जीडीपी विकास दर 13.5 प्रतिशत रही। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। टारगेट था 16.2 परसेंट का, लेकिन ये 13.5 परसेंट रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये अभी दुबई में आयोजित हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन है और दुबई में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने चीन से 13 F seven B G I विमान आयात किए हैं? तो अभी बांग्लादेश ने चाइना से 36 F seven B G I विमान आयात किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अभी वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने तमीम इकबाल।
अच्छा, वसीफा नाजरीन के टू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। बांग्लादेश के खिलाड़ी तमीम इकबाल ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की और बांग्लादेश ने मुस्तफिजुर रहमान को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है। अच्छा, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में तीन एक्सप्रेस ट्रेन चल रही हैं। कौन कौन सी? बंधन एक्सप्रेस, मिताली एक्सप्रेस और मैत्री एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहाँ जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु मंत्री स्तरीय बैठक को संबोधित किया है? तो हमारे केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं भूपेंद्र यादव। इन्होंने अभी इंडोनेशिया के बाली में जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु मंत्री स्तरीय बैठक को संबोधित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, इस बार जो जी ट्वेंटी समिट होगा वो कहाँ पे होगा? इस बार का जी ट्वेंटी समिट भी इंडोनेशिया में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने जैव विविधता संरक्षण पर किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी अपने देश भारत ने जैव विविधता संरक्षण पर नेपाल के साथ समझौता किया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब नेपाल, तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? विद्या देवी भंडारी। और नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेर बहादुर देउवा। कौन है? शेर बहादुर देउवा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में सुमंग लीला महोत्सव किस राज्य में मनाया जा रहा है? तो अभी मणिपुर में सुमंग लीला महोत्सव मनाया जा रहा है। यानी कि इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में एक विशाल दवा पार्क बनेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी।
जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT exam always with you. Thanks for watching.